आज मेरे सामने जो देश के नौजवान बठे उनमें हम देश का बविश्य डूणते हैं मैं देखना चाहता हूँ कि हमारे देश के नौजवान देश के बारे में क्या सोचते हैं क्या चाहते हैं और हमारे देश के बारे में क्या समझ रखते हैं तब एक बात मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, दोस्तो, क्या आपने कभी सचा है, जब संऺत हमरा हुआ वहाँ पे हमारे जवान नहीं पोंचने से हमारे संवस्साट का और हमारे देश का क्या होना था, जब ताज होटल पे हमला हुआ, वहाँ पे हमारे जवान जल से जल नहीं पहुंचने से हमारे देश का क्या होना था दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है जब पाकिस्तान पैटन टैंक लेके हिंदुस्तान के उपर आक्रमन कर रहा था तब हमारा अब्दुलहमीद नाम का जवान अपना सीना चवड़ा करके सरहत की रक्षा कर रहा था और रक्षा करते समय उसने पाकिस्तान के साथ पैटन टैंक उड़ाए थे अगर वही पाकिस्तान के साथ पैटन टैंक हिंदुस्तान के अंदर घूसने से हमारे देश का क्या होना था आपने कभी सोचा है पाकिस्तान जम्मू काश्मीर के उपर आक्रमन करते हुए हमारे स्रीनगर तक पहुंचा था तब हमारे मेजर सोमना शर्मा ने अपनी सेना के साथ पाकिस्तान की सेना को जम्मु काश्मिर की सरहत के पार खदर दिया था पाकिस्तान की सेना को सरहत पार भेज दिया था अगर वही मेजर सोमना शर्मा नहीं होने से क्या आज हमारा जम्मु काश्मिर हमारे देश का हिस्सा होना था क्या आपने कभी सोचा है जब पाकिस्तान ने करगिल के उपर आक्रमन किया था तब हमारे हजारों जवानों ने बलिदान देखे करगिल के उपर तिरंगा ले रहा है था वही हमारे जवानों ने बलिदान नहीं देने से क्या करगिल हमारे देश का हिस्सा होना था दोस्तों आपने कभी सोचा है तब उनके सम्मान में मैं दो पंक्ति रखना चाहता हूँ और आपका होसला तो है करेगा मैं आगे कि बात आपके सामने रखू या नए रखू तब मैं दो पंक्ति रखता हूँ जिनके गर्म लहु के छिटे सहस की तहरीक बने जिनके गर्म लहु के जीटे साहस की तहरीक बने उनके जीतेजी लोकतंत्र के मंदीर की प्राचीर बने जिनके जीतेजी लोकतंत्र के मंदीर की प्राचीर बने और आज जवानों की कुर्बानी ने भारत का मान रखा अपनी लाशे बिचादी उन्होंने उपर हिंदुस्तान रखा दोस्तों मैं सोचता हूँ मैं मानता हूँ कि हम बहुत भोले हैं क्या आपे सोचते हैं हम बहुत भोले हैं इसलिए कि हम देश को मैफूज रखने के लिए, देश की हिपाज़त करने के लिए हम आतंकवाद से लड़ते रहे देश की सुरक्षा करने के लिए हम मावाद से लड़ते रहे, नकसलवाद से लड़ते रहे लेकिन हमें पता ही नहीं चला कि हमारे देश के लिए सबसे ज़्यादा खत्रा उन आतंकवादियों से नहीं उन अकसलवादियों से नहीं हमारे देश के लिए सबसे ज़्यादा खत्रा उन गद्दारों से है उन देश द्रूईयों से है जो भारत मुर्दाबाद के नारे लगाते है जो हमारे देश में रहते हुए भी तिरंगे को जलाते है कोई बोलता है अब जल हम शर्मिंदा है तेरे कातिल जिंदा है बुरा इस बात का नहीं लगता दोस्तों लेकिन बुरा इस बात का लगता है ऐसी बात करने वालों के पीछे हमारे देश में हजारों लाखों लोग खड़े हो जाते तब बुरा लगता है मुंबई हमले का माश्टर माइन याकूब मेलन को फासी की सजा सुनाई दी जब उसे फासी की सजा सुनाई दी उसमें कोई बुरा है नहीं लेकिन बुरा तब लगता है जब आतंकुआदियों के जनाजिय में हमारे देश के लाखों लोग जन सहलाव उमण पड़ता है तब बुरा लगता है दोस्तों ए हमारे देश की सरहत की रक्षा के लिए हमारे जवान हर दिन शहीद होते हैं लेकिन तब हमारे देश के अंदर कही आवाज नहीं उड़ती लेकिन जब हिंदुस्तान की सेना पाकिस्तन में जाकर सर्जिकल स्ट्राइक करती है तब वही हमारे देश के हज़ारों लोग हमारे सेना के पास सर्जिकल स्ट्राइक के सबुत मांगते है तब बुरा लगता है दोस्तों संसद हमले का मास्टर माइंड आपजल गुरु को फासी की सजा सुनाई दी जाती है उसमें कोई बुराई नहीं कोई दोराई नहीं लेकिन बुरा तब लगता है जब हमारे देश में उसके लिए शोक मनाया जाता है जब मुकाश्मिर में उसके लिए बंद पुकरा जाता है और जेन्यू उनिवर्सिटी में उसके लिए स्रद्धान जली दी जाती है तब बुरा लगता है दोस्तों और कोई हमें सिखानी की बात करता है कि वंदे मातरम बोलना समीधान में कहा लिखा है राष्ट्रगान के लिए खड़ा होना समीधान में कहा लिखा है उनको मैं बताना चाहता हूँ समीधान में चट्डी पहेंना कहा लिखा है फिर भी तो आप पहेंते हो कुई बोलता है भारत माता की जय नहीं बोलेंगे मैं उनको चेतावनी देना चाहता हूँ अगर इस देश में रहना होगा भारत माता कीज़े कहना होगा